Hello friends, welcome back in Smart Study Hub. Python का बैच चल रहा है हमारा, फोर्थ क्लास है ये मेरी, और यहाँ पर हमने शुरू कर दिया था लास्ट क्लास में डेटा टाइप, कि कैसे हम डेटा टाइप का यूज़ करते हैं सी के अंदर, Python के अंदर क्या डिफरेंस है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपने मेरी पहली तीन वीडियो देख ली होंगी। पहली वीडियो के अंदर हमने इंट्रोडक्शन दिया था, सेकंड वीडियो के अंदर हमने Python ऑफलाइन और ऑनलाइन के बारे में डिस्कस किया था, ठीक। इसी तरीके से हम आगे चल रहे हैं। अब last fourth video, sorry last नहीं, फोर्थ वीडियो हमारी है ये, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। तो सिस्टम है आपके पास सब, मैं उम्मीद करता हूँ आप सिस्टम पे साथ के साथ यूज़ कर रहे होंगे, ऑनलाइन कंपाइलर का यूज़ कर रहे होंगे, ऑफलाइन कंपाइलर का यूज़ कर रहे होंगे। कोड रन करके देखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए, कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। एग्जाम्पल लेते हैं, take the three decimal number, print the addition, ठीक है। एग्जाम्पल है, क्वेश्चन है कि आपको क्या करना है, तीन डेसिमल नंबर लेने हैं या फ्लोट नंबर लेने हैं, दो वैल्यू हैं, तीन डेसिमल नंबर लेने हैं, उनके अंदर एडिशन करना है, थ्री वैल्यू लेनी है, उनके ऊपर आपको क्या मल्टीप्लिकेशन करना है, ठीक है। चलिए, मैंने फिलहाल केस वन ले रहा हूँ मैं यहाँ पर, आपको डेसिमल नंबर ले रहा हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है। वेल वन आप देख रहे होंगे, आपको नज़र आ रहा होगा, केस वन लिया है मैंने, नॉर्मल कोड है और ऊपर मैंने लिखा हुआ है वैलिड बट नॉट रिकमेंडेड, ठीक है ना। ये देखिए, ये मैंने लिखा है वैलिड बट नॉट रिकमेंडेड, ऐसा क्यों लिखा है मैंने? चलिए पहले वैलिड का देख लेते हैं, ये वैलिड है या नहीं है। तो आपको क्या करना है, प्रिंट करना है, है ना, आपको प्रिंट करना है। मैंने यहाँ पर कोड लिखा हुआ है, मैं इसको ले जाके ऑनलाइन कंपाइलर में कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ इसको। यहाँ पर मैंने पहले से लास्ट टाइम वाला प्रिंट है मेरे पास, ये लीजिए, मैंने इसको प्रिंट कर दिया, ठीक है। Value one ten point one, value two twenty point four, decimal है, फ्लोट है, ज़रूरत नहीं है आपको बताने की कि इंटीजर है फ्लोट है, सिस्टम अपने आप समझ लेता है इसको। Python की यही है एक एडवांटेज है ये, ठीक है। आर ई एस एक वेरिएबल है जहाँ पे आप इन तीनों को आपने val one, val two, val three को क्या किया, ऐड कर दिया और प्रिंट कर दिया, ठीक है। सिक्सटी पॉइंट एट ऐड करिए, सिक्सटी पॉइंट एट है तो आप इसको रन करेंगे तो बिल्कुल सही आ जाएगा ये, ठीक है। सिक्सटी पॉइंट एट आ गया ये, बिल्कुल ठीक है। रन करके देखेंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं ये वाला मल्टीप्लाई। तो मल्टीप्लाई में क्या करना है, मैं मल्टीप्लाई में चलिए मैं वहीं पर ही वैल्यू को चेंज कर देता हूँ ताकि आपको आसानी रहे। यहाँ पर मुझे मल्टीप्लिकेशन करना है तो मैंने यहाँ थ्री लिख दिया, यहाँ पर मैंने फोर लिख देता हूँ, लिख दिया, यहाँ पर मैंने फाइव लिख दिया, ठीक है। यहाँ पर प्लस का साइन है, मैंने इसको मल्टी इसको मैंने चेंज किया और यहाँ पर मैंने इसको मल्टीप्लाई का साइन कर दिया, ठीक है। देखें ये रन हो रहा है या नहीं हो रहा है, चलिए चेक करते हैं। हम्म, बिल्कुल रन हो रहा है ये। थ्री फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी या फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री ज़ा सिक्सटी प्रिंट हो रहा है बिल्कुल, यानी सही है हमारा प्रोग्राम। चलिए, तो आपने प्रिंट करा लिया, एडिशन प्रिंट करा लिया, मल्टीप्लिकेशन प्रिंट करा लिया। अब देखिए मैंने यहाँ पर लिखा नॉट रिकमेंडेड। नॉट रिकमेंडेड मतलब कि मैं लाइन बाय लाइन उसको मैं प्रिंट कर रहा हूँ। वेल वन टेन पॉइंट वन लिख दिया, वेल टू ट्वेंटी पॉइंट फोर लिख दिया, वेल थ्री थर्टी पॉइंट थ्री लिख दिया, तो जरूरत नहीं है, समझ रहे हैं। रन हो रहा है, वैलिड है, पर आप कोशिश करिए कि लाइन ऑफ कोड कम हो, नॉर्मल सी बात है ना, लाइन ऑफ कोड कम हो। तो इसलिए अब जब आप मेरे केस टू पर आएंगे, मैंने यहाँ लिखा हुआ है, तो आप देखिए यहाँ पर मैंने सीधा ये प्रोग्राम जो मेरा रन हो रहा है इसके लिए मुझे पांच क्या चाहिए, पांच लाइनें चाहिए, है ना। यहाँ पर सिर्फ दो लाइन में काम हो गया, ठीक है, प्रिंट करवाना तीन लाइन में काम हो गया, दो लाइन मेरे पास कम रही है। समझ आ रहा है ना मैं क्या कह रहा हूँ? तो वही चीज़ है बस कि यही चीज़ है कि वो रिकमेंडेड है, यानी कि शॉर्ट करिए अपने काम को। जब आप प्रोजेक्ट बनाएंगे, कुछ बनाएंगे तो आपको शॉर्ट बनाएंगे, या आप ऐसे भी कह सकते हैं। देखिए एक तरीका वो था, एक तरीका ये है, ठीक। तो मैंने यहाँ से उठाया, तो आपको मतलब मैं तरीके तरीके बता रहा हूँ कि इस तरीके से भी आप प्रोग्राम रन कर सकते हैं, ठीक है ना। ये आपने लिया, मैं यहाँ पर ऑनलाइन कंपाइलर के पास गया, यहाँ पर मैंने इसको हटाया और मैंने इसको क्या किया, प्रिंट कर दिया, ठीक है। वहां पर आप अलग अलग वैल्यू ले रहे थे, यहाँ पर मैंने कोनों में एक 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 ही लाइन में वैल्यू ले ली, val one comma val two comma val three, system समझ जाएगा, is equal to ten point one, twenty point four, thirty point three. इसको लिया, सीधा रन किया और प्रिंट कर दिया। देखते हैं आंसर सिक्सटी पॉइंट एट जो पहले आ रहा था, ठीक है ना। तो एक ये भी तरीका है, रिकमेंडेड है क्योंकि वहां पर लाइन ऑफ कोड मेरा कम हो रहा है, तो लाइन ऑफ कोड कम होगा तो ऑटोमेटिकली रिकमेंडेड होगा, इसलिए मैंने वहां पर लिखा वैलिड तो है पर नॉट रिकमेंडेड, और यहाँ पर मेरे पास वैलिड भी है और क्या है, रिकमेंडेड भी है। यही काम सेम टू सेम मैंने किसके अंदर किया है, मल्टीप्लिकेशन के अंदर किया है। इसको मैंने लिया, इसको मैंने हटाया और यहाँ पर मैंने इसको क्या किया, पेस्ट कर दिया। देखिए val one, val two, val three, three four five, three into four into five print कर दिया आर आर ई एस को, कुछ नहीं करना, सिक्सटी आ गया, ठीक है। समझ आ रहा है चीज़ें, ठीक है ना। अब आप समझिए इन चीज़ों को, ठीक है ना। तो ये आपको समझ आया होगा किस तरीके से हमने एडिशन किया, इसके और एग्जाम्पल आपको करने पड़ेंगे, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं।
यहाँ पर आ गए हम, ये लीजिए, एक तरीका ये भी है। क्या है ये, चलिए इसको रन करके देखते हैं, ये खुद अपने आप बताएगा कि क्या है, सही है, नहीं है, गलत है, क्या है, है ना। तो रन करके क्या होता है कि प्रैक्टिकली आप अगर किसी चीज़ को करते हैं ना तो वो ज़्यादा समझ में आती है। यहाँ पर मैं अगर पूरी थ्योरेटिकल आपको समझाता रहूँ, ये ऐसे होता है, ये वैसे होता है, तो मुझे नहीं लगता कि थ्योरेटिकली चीज़ें ज़्यादा समझ में आती हैं। इसलिए मैं कहता हूँ कि अपना सिस्टम आप लेके बैठिए तो हो सकता है आपको ज़्यादा समझ में आ जाए। अब देख लीजिए, अब आप देख लीजिए कि हम कर क्या रहे हैं। अब मैं इसको प्रिंट नहीं कर रहा हूँ, इसको इस तरीके से भी प्रिंट कर सकते हैं। ई I D लिखा 111, ई नेम लिखा स्ट्रिंग है, सिंगल कोट्स में डबल कोट्स में देंगे। ई सेल किसमें है, फ्लोट्स में आ गए, चलो कोई बात नहीं। स्टेटस क्या आ गया, ट्रू आ गया, है ना। तो अब ये क्या हो गया, ये आपको बताएगा ई I D क्या है 111। तो इस तरीके से भी आप प्रिंट करा सकते हैं। अगर आपको उसकी वैल्यू प्रिंट करानी है तो आप सीधा E I D, E name, E S L वो उसके अंदर असाइन हो गए, आप इसको सीधा सीधा प्रिंट भी करा सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये तीनों के तीनों एग्जाम्पल आपको समझ में आए होंगे, ठीक है। ऐसे ही बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जो आपको समझने हैं, आपको करने हैं, ठीक है ना, तभी आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक। हम नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे, आपको और भी एग्जाम्पल समझाएंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आप जब ये वीडियो देखेंगे साथ के साथ आप प्रैक्टिकल कर रहे होंगे, प्रैक्टिकल करने के बाद और भी एग्जाम्पल करेंगे जिससे आपको चीज़ें क्लियर होंगी, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, आज के लिए इतना ही। आप।